हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं Praveen Kumar Jain PM classes YouTube channel में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपके लिए आदि कवि वाल्मीकि विरचित रामायण महाकाव्य में से सौ सामान्य प्रश्नों को लेकर आया हूं। दोस्तों, संस्कृत से संबंधित सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में, जैसे कि यूपी की TGT, PGT, RPSC first grade, second grade और मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती एवं अन्य राज्य से संबंधित जैसे जेएसएससी आदि परीक्षाओं में सभी प्रश्नों में रामायण महाकाव्य से संबंधित प्रश्नों को जरूर पूछा जाता है। तो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में संस्कृत टीचर बनने के लिए यह रामायण महाकाव्य में से प्रश्न जरूर आते हैं। तो दोस्तों, आज हम रामायण महाकाव्य में से सौ सामान्य प्रश्नों को देखेंगे। दोस्तों, देखने के साथ साथ हम आपको बता दें कि डिस्क्रिप्शन में जाकर के हमारे अन्य भी वीडियोस की लिंक दी हुई है, आप उन वीडियोस को देख सकते हैं जो कि संस्कृत साहित्य एवं व्याकरण से संबंधित हैं। और भी दोस्तों, यदि आप हमारे ग्रुप आदि से जुड़ना चाहते हैं तो हमने वहाँ पर लिंक दी हुई है, आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक करके उससे भी जुड़ सकते हैं और आप हमारे सभी वीडियोस प्राप्त कर सकते हैं। देखते हैं रामायण महाकाव्य में से संबंधित सौ प्रश्नों को। तो पहला प्रश्न है, संस्कृत साहित्य आदि काव्यमस्ति। दोस्तों, यहाँ पर संस्कृत में भी प्रश्न लिखा हुआ है और उसका हिंदी अनुवाद भी लिखा हुआ है, तो दोनों में देख सकते हैं हम। संस्कृत साहित्य आदि काव्यमस्ति, संस्कृत साहित्य का आदि काव्य है तो वह है रामायण। रामायण संस्कृत साहित्य का आदि काव्य माना जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, रामायणस्य रचनाकारोस्ति। रामायण का रचनाकार कौन है? तो रामायण के रचनाकार कौन है? वाल्मीकि। वाल्मीकि रामायण के रचनाकार हैं। स्कंद पुराणानुसार वाल्मीकि पितुर्नामास्ति। स्कंद पुराण के अनुसार वाल्मीकि के पिता का नाम क्या है? तो इनके पिता, पिता का नाम था प्रचेतसः। प्रचेतस इनके पिता का नाम था वाल्मीकि के। नेक्स्ट है दोस्तों, वाल्मीकि वास्तविक नाम आसीत। वाल्मीकि वास्तविक नाम आसीत। वाल्मीकि का वास्तविक नाम क्या था? तो इनका वास्तविक नाम था रत्नाकर अग्नि शर्मा। रत्ना, रत्नाकर या फिर अग्नि शर्मा, ये दोनों नाम वाल्मीकि के मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्व जन्म संस्कार वसात वाल्मीकि कस्मिन् कर्मणि संलग्नः आसीत्। पूर्व जन्म के संस्कार बस वाल्मीकि किस कर्म में संलग्न थे? तो यह व्याध कर्मणि, व्याध के कर्म में, शिकार के काम में लगे हुए थे, शिकार का कार्य यह करते थे। वाल्मीकि कस्य छंदसा आविष्कर्ता मन्यते। वाल्मीकि को किस छंद का आविष्कर्ता माना जाता है? तो वह छंद है अनुष्टुप छंद। अनुष्टुप छंद के आविष्कर्ता जो है वह है वाल्मीकि। अनुष्टुप छंदसी वाल्मीकिना विरचितः प्रथमः श्लोकोऽयं खलु। अनुष्टुप छंद में वाल्मीकि के द्वारा विरचित प्रथम श्लोक कौन सा है? तो वह है मान साध प्रतिष्ठा त्वमगमः शाश्वती समः यत क्रौंच मिथुनादेक मवधि काम मोहितम।
मानसाद प्रतिष्ठा त्वामगमः शाश्वती समाः यत् क्रौंच मिथुनादेक मवधि काम मोहितम। यह जो श्लोक है यह वाल्मीकि द्वारा लिखित प्रथम श्लोक है और इसी श्लोक को देख करके फिर इन, इनको रामायण महाकाव्य की रचना करने की प्रेरणा मिली। वाल्मीकिनः संस्कृत साहित्यस्य प्रथम श्लोकस्य रचना कस्याः नद्याः तटे कृता? किस नदी के किनारे इन्होंने इस प्रथम श्लोक की रचना की थी? तो वह थी तमसा नामाख्य नद्याः। तमसा नाम की नदी थी, तमसा नामक नदी के तट पर इन्होंने यह प्रथम श्लोक लिखा था अनुष्टुप छंद में। रामायण रामायण कस्मिन् युगे लिखितम वाल्मीकिनः? रामायण किस युग में लिखी गई वाल्मीकि के द्वारा? तो वह लिखी गई त्रेता युग में, त्रेता युग में। दोस्तों एक बात और बता दें, जो श्लोक है यह अनुष्टुप का पर्यायवाची ही है। अनुष्टुप जो छंद है उस अनुष्टुप छंद का पर्यायवाची नाम ही श्लोक है। बाद में यह श्लोक एक जो पूर्ण चार पंक्ति का श्लोक होता है उसके रूप में इसको कहने लगे, लेकिन श्लोक अनुष्टुप का ही अपर नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृतस्य आलोचन परंपरायां रामायणम किम कथ्यते? संस्कृत की आलोचना परंपरा में रामायण को क्या कहते हैं? तो आलोचना परंपरा में इसका नाम है सिद्धरस काव्यम। सिद्धरस काव्य, सिद्धरस काव्य यह कहलाता है संस्कृत की आलोचना परंपरा के अनुसार। रामायणे प्रधानता अस्ति, रामायण में प्रधानता है तो रामायण में धर्म की प्रधानता है, धर्म की प्रधानता। रामायणस्य अंगिरसोस्ति, रामायण का अंगिरस कौन है? तो रामायण का अंगिरस जो है वह कौन सा है? करुण रस है। रामायण का अंगिरस करुण रस है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, रामायणे चौबीस हजार श्लोकाः सन्ति, अस्मात् कारणात् अस्याभिधानं किम् अस्ति? रामायण में चौबीस हजार श्लोक हैं, इस इसका कारण, इसके इस कारण से इसका अभिधान क्या है, मतलब इसको क्या कहा जाता है चौबीस हजार श्लोक के कारण? तो इसको कहा जाता है चतुर्विंशति साहस्री संहिता। चतुर्विंशति साहस्री संहिता इस रामायण महाकाव्य को कहा जाता है। रामायणे प्रत्येक सहस्रोपरि कस्य मंत्राक्षरस्य निक्षेपः? रामायण के प्रत्येक हजार श्लोक के ऊपर किस मंत्र के अक्षर का निक्षेप है? तो वह है रामायण में प्रत्येक हजार के ऊपर जो मंत्र है वह है गायत्री मंत्र। गायत्री मंत्र के प्रत्येक अक्षर का निक्षेप है एक हजार श्लोक के बाद। गायत्री मंत्र कति वर्णाः भवन्ति? गायत्री मंत्र में कितने वर्ण होते हैं? तो गायत्री मंत्र में चतुर्विंशति वर्णाः अस्ति सन्ति। चतुर्विंशति वर्ण हैं इसमें गायत्री मंत्र में, और चौबीस हजार श्लोक रामायण में है, इसलिए एक हज़ार श्लोक के ऊपर एक मंत्र का एक भाग, जो गायत्री मंत्र उसका एक वर्ण उसमें शब्द आया हुआ है एक हज़ार श्लोक के बाद रामायण में। रामायण से वर्तमान स्वरूपम स्वीक्रियते। रामायण का जो वर्तमान स्वरूप है उसे स्वीकार किया गया है। कब किया गया? पंचशतम ईसा पूर्वम, पाँच सौ ईसा पूर्व इसका वर्तमान स्वरूप जो अभी चल रही रामायण यह मानी जाती है। रचना इसकी पहले हो गई थी, लेकिन इसका वर्तमान स्वरूप जो माना है वह माना है पाँच सौ ईसा पूर्व से। वाल्मीकि रामायण से एकम नाम इदमपि अस्ति। वाल्मीकि का, वाल्मीकि रामायण का एक नाम यह भी है, तो इसका नाम है पुलस्त्यवधा। पुलस्त्यवधा यह रामायण का अपर नाम है, पुलस्त्यवध। तो दोस्तों ध्यान रखें इसको। रामायण से अनुसारेण ऋषियो भवन्ति। रामायण के अनुसार ऋषि होते हैं, तो ऋषि दृष्टारह होते हैं, मतलब मंत्रों को देखने वाले होते हैं, मानसिक रूप से देखने वाले होते हैं। ऋषियो मंत्र दृष्टारह, ऋषि जो होते हैं वह मंत्र के दृष्टा होते हैं, ना कि मंत्र के श्रेष्ठा, अर्थात सृजन करने वाले नहीं होते, मंत्र को बनाने वाले नहीं होते, मंत्र का, मंत्र की सिद्धि करने वाले होते हैं, मंत्र को बनाने वाले नहीं होते। रामायण से अनुसारेण कवियो भवन्ति। रामायण के अनुसार कवि होते हैं, तो रामायण के अनुसार कवि होते हैं कांतिदर्शिनः, कांतिदर्शिनः। नेक्स्ट है रामायणे कति कांडानि सन्ति। रामायण में कितने कांड हैं? तो रामायण में दोस्तों सात कांड माने गए हैं, आप सभी को पता होगा। रामायण में सात कांड हैं, बालक, बालकांड, अयोध्या, अरण्य, किष्किंधा, सुंदर, युद्ध और उत्तरकांड। ये सात कांड हैं। बाल, बालक, इसकी एक शॉर्ट ट्रिक है दोस्तों, बालक अयोध्या के जंगल में किष्किंधा, किष्किंधा से किस किस कर रहे हैं, सुंदर युद्ध होगा उत्तर में। इस प्रकार दोस्तों यह ट्रिक है। रामायणस्य प्रथम कांडमस्ति। रामायण का पहला कांड है, तो रामायण का पहला कांड है बालकांड। बालकांड रामायण का प्रथम कांड है। रामायणस्य अंतिमम कांडमस्ति। रामायण का अंतिम कांड क्या है? तो यह है उत्तरकांड। रामायणस्य सप्तकांडानां नामानि सन्ति। तो ये नाम आ गए दोस्तों, बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्यकांड, किष्किंधा कांड, सुंदरकांड, युद्धकांड और उत्तरकांड। ये सात नाम क्रम से दिए हुए हैं इसमें। नेक्स्ट है रामायणे शंबूक वधस्य कथा कस्मिन् कांडे दृश्यते। रामायण में शंबूक वध की कथा कस्मिन् किस कांड में दिखाई देती है? तो वह है युद्ध कांड में। शंबूक वध जो होता है वह युद्ध कांड में होता है। दोस्तों ऐसे प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं कि शंबूक का वध किस कांड में हुआ, या फिर सुग्रीव का राज्याभिषेक किस कांड में हुआ, या फिर रावण का वध किस कांड में हुआ, या फिर सीता का हर, हरण किस कांड में हुआ। तो ये सब जो रामायण के छोटे छोटे दृष्टांत हैं उनको पूछा जाता है कि यह किस कांड में हुए हैं। तो यह दोस्तों याद करना होगा। श्री राम हृदय स्तोत्र इत्यस्य वर्णनम रामायणस्य कस्मिन् कांडे अभवत्। श्री राम हृदय स्तोत्र इस ए, का वर्णन रामायण के किस कांड में हुआ? तो यह अध्यात्म रामायण से बालकांडे, बालकांड में है। श्री राम हृदय स्तोत्र बालकांड में है। रामायणे सर्गाणाम संख्या अस्ति। रामायण में सर्गों की संख्या कितनी है? तो वह है पंचशतम, पाँच सौ सर्ग इसमें माने गए हैं, पाँच सौ सर्ग रामायण में माने गए हैं। नेक्स्ट दोस्तों, रामायण से नायको मन्यते कहा। रामायण का नायक किसे माना गया है? तो रामायण का नायक जो है वह हैं भगवान राम, श्री राम रामायण के नायक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाट्यशास्त्रीय प्रकृत्या रामः कीदृशो नायका। नाट्यशास्त्र की प्रकृति से राम की किस किस प्रकार के नायक हैं? तो वह हैं धीरोदात्त नायक। चार प्रकार के नायक होते हैं, धीरोदात्त, धीर ललित, धीर प्रशांत और धीरोद्धत। तो ये चार प्रकार के नायकों में राम जो हैं एक महापुरुष के रूप में हैं और ये धीरोदात्त नायक के रूप में हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामः कस्मिन् वंशे उत्पन्नो अभवत्। राम किस वंश में उत्पन्न हुए थे? तो इनका वंश है इक्ष्वाकु वंश। इक्ष्वाकु वंश में ये उत्पन्न हुए थे राम, तो इनका वंश इक्ष्वाकु वंश, जिसे सूर्यवंश भी कहा जाता है। रामः विष्णु कतमो अवतारः मन्यते। राम विष्णु को, विष्णु के कौन से, कितने, कौन से अवतार माने जाते हैं? तो राम विष्णु के सातवें अवतार माने गए हैं, सातवें, सप्तमः अवतारः मन्यते, तो सातवां अवतार माने गए हैं विष्णु के यह राम। रामायण से नायिकेयम, रामायण के नायि, रामायण की नायिका कौन है? तो रामायण की नायिका है सीता। सीता जो माता सीता है वह रामायण की नायिका है। रामस्य राजधानी अयोध्या कस्या नद्याः तटे आसीत्। राम की राजधानी अयोध्या किस नदी के तट पर थी? तो वह थी सरयू नदी के तट पर। सभी को पता है अयोध्या जो स्थित है वह सरयू नदी के किनारे पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रामः कति वर्षाणां वनवासं प्राप्तवान आसीत्। राम कितने वर्ष का वनवास प्राप्त किया, राम ने किस कितने वर्ष का वनवास प्राप्त किया था? तो वह है चौदह वर्ष का, चौदह वर्ष का वनवास हुआ था। राम वनवासस्य मूल कारणी का अस्ति। राम के वनवास में मूल कारणी कौन है, मतलब ए, कौन थी जो राम के वनवास में कारण बनी? तो वह थी मंथरा, जो दासी मंथरा थी वह राम के वनवास का मूल कारण थी। रामायण से अग्नि पुनीतास्ति। रामायण में अग्नि से पवित्र कौन है? अग्नि में पुनीता कौन है? तो वह है माता सीता, जो अग्नि से पवित्र हुई थी। रामः सीता सीताम केन यानेन अयोध्याम आनीतवान आसीत। राम राम सीता को किस यान से अयोध्या लाए थे? तो वह आए थे पुष्पक विमान से, पुष्पक विमान से ये लौट कर आए थे।
राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामः सीतायाः परित्याग कथम कृतवान आसीत्? राम राम ने सीता का परित्याग क्यों किया था? राम ने सीता का परित्याग क्यों किया था? तो लोकापवाद भयन, लोकापवाद के भय से इन्होंने सीता का परित्याग किया था। दोस्तों, आप इन क्वेश्चनों को जो इम्पोर्टेंट लगें अपने डायरी में या नोट्स बनाते जाएं, जिससे आपको बार-बार ये वीडियो ना देखना पड़े और आपको परेशानी ना हो। जो आपको कठिन लगे उसको आप दोबारा पढ़ सकें अपने नोट्सों के माध्यम से। तो दोस्तों, आप नोट्स जरूर बनाते जाएं। सीता प्रतिकृत्या रामः कम यज्ञम करोति। सीता प्रतिकृत्या रामः कम यज्ञम करोति। तो सीता की मूर्ति से राम कौन सा यज्ञ करते हैं? तो अश्वमेध यज्ञम, अश्वमेध यज्ञ करते हैं, जिसमें सीता की प्रतिकृति, प्रतिकृति अर्थात मूर्ति को बैठा करके वह अश्वमेध यज्ञ करते हैं। सीता रामम, सीता रामम सर्वप्रथमं कुत्र अपश्यत? सीता राम को सर्वप्रथम कहाँ पर देखती हैं? सीता ने रा, सर्वप्रथम राम को कहाँ देखा? तो पुष्प वाटिकायाम, पुष्प वाटिका में। पुष्प वाटिका में वह जब विवाह के समय जब धनुष का खंडन होना था तब राम जाते हैं, तब पुष्प वाटिका में सीता राम के दर्शन करती हैं। श्री रामस्य पादुका पट्टाभिषेक, पट्टाभिषेकारोस्ति, अर्थात श्री राम के पादुका पट्टाभिषेककार हैं, तो वह कौन थे? वह थे भरत। भरत ने श्री राम के पादुकाओं को रख करके, चरणों को अपने सिर पर रख करके वह चित्रकूट से ले गए थे। चित्रकूट में जब महाराज दशरथ का स्वर्गवास हो जाता है तो भरत अपने भाई राम को लेने जाते हैं और कहते हैं कि चलो आपका ही राज्य, आपका ही यह सब, आप राजा हैं वहाँ के, तो आप यह वहाँ की राजगद्दी को संभालें। लेकिन राम चौदह वर्ष के वनवास से बंधे हुए थे और उन्होंने चौदह वर्ष का वनवास किया। तब श्री राम जो भरत थे वह श्री राम के चरण पादुकाओं को सिर पर रख करके वह सिंहासन पर बिठा करके उन्होंने राज को संभाला। तो इस प्रकार दोस्तों यह वीडियो रामायण का पहला भाग हुआ। इस प्रकार दोस्तों मैंने आपके लिए रामायण महाकाव्य से संबंधित 50 प्रश्नों को बताया। दोस्तों अगले प-, दूसरे भाग में मैं 50 प्रश्नों को पुनः कवर करूंगा। तो दोस्तों यह 100 प्रश्न आप जरूर देखें और अपने मित्रों को भी बताएं, जिससे यह वीडियो सभी तक पहुंच सके और सभी को प्रतियोगी परीक्षाओं में लाभ मिल सके। दोस्तों हमारे इस वीडियोस की जो PDF है वह भी हमने इस डिस्क्रिप्शन की लिंक में डाल दी है, तो आप PDF भी प्राप्त कर सकते हैं। और दोस्तों हमारे सभी वीडियोस की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर के हमारे सभी वीडियोस देख सकते हैं। नमस्कार।